अस्सलामुअलैकुम, welcome to my YouTube channel easy learning. आज हम बात करेंगे Apgar score के बारे में। सबसे पहले ये कि Apgar score क्या होता है। newborn baby होता है, पहले वो प्लेसेंटा के थ्रू न्यूट्रिएंट्स ऑक्सीजन लेता है जो भी उसे रिक्वायर है। एट डिलीवरी टाइम जब हम अम्बिलिकल कॉर्ड को कट कर देते हैं तो कनेक्शन कट हो जाता है, बेबी इंडिपेंडेंटली रिस्पायरेट करने लग जाता है, उसके लंग्स एक्सपैंड हो जाते हैं। उसकी कंडीशन को असेस करने के लिए कि आया ये आगे सर्वाइव कर सकता है, उसको किसी भी किस्म की कॉम्प्लिकेशन का सामना तो नहीं करना पड़ेगा, हम बेबी का रिस्पायरेटरी, सर्कुलेटरी और न्यूरोलॉजिकल स्टेटस को असेस करते हैं। डॉक्टर वर्जीनिया अपगार ने 1952 में Apgar score को इन्वेंट किया था। अब हम बात करते हैं कि Apgar score टाइमिंग्स क्या हैं, ये हम किस टाइम करते हैं। एट बर्थ 1 मिनट हम स्कोरिंग लेते हैं बेबी की। अगर तो हमें लगे कि प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, क्योंकि बेबी को एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में एडजस्ट होने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, तो अगर हमें लग रहा है कि अभी थोड़ा प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं आ रहा तो हम 5 मिनट्स के बाद उसकी दोबारा स्कोरिंग लेते हैं। अगर फिर भी इन केस के हमें फिर भी लग रहा है कि थोड़ी बहुत अभी भी रिस्पॉन्स में है कि प्रॉपर नहीं आ रहा, तो अगर ज़रूरत पड़े तो हम 15 मिनट्स के बाद भी स्कोरिंग, थर्ड स्कोरिंग दोबारा से लेते हैं। अब हम बात करते हैं इवैल्यूएशन की। 5 फैक्टर्स हैं जो हमने बेबी की कंडीशन को इवैल्यूएट करने के लिए, असेस करने के लिए इस्तेमाल करने हैं। 0 to 2 scale होता है, 0 1 2, जिसमें से जो 2 स्कोर है वो बेस्ट स्कोर है। इसमें हम बेबी की अपीयरेंस को देखते हैं, उसका स्किन कलर देखते हैं। ये मैं आगे जाके बताऊंगी कि बेबी की बॉडी का क्या कलर होगा तो हम उसको क्या स्कोर देंगे। Then हम उसका पल्स, ये CVS में आ जाता है, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में, इसमें हम उसका हार्ट रेट को चेक करेंगे, ग्राइमिस उसका रिस्पॉन्स, reflex irritability को चेक करेंगे। न्यू बॉर्न के रिफ्लेक्सेस तो पढ़े होंगे आपने, तो हम उसके रिफ्लेक्सेस को असेस करते हैं। Then हम एक्टिविटी muscle tone को चेक करेंगे, रिस्पायरेशन उसका ब्रीदिंग चेक करेंगे। अब हम स्कोरिंग की बात करते हैं कि जब हमने अपीयरेंस करनी है, बेबी की अपीयरेंस देखनी है, उसका स्किन कलर देखना है। अगर तो बेबी की पूरी बॉडी नीली है या फिर जर्द है, पीली है, तो हम उसको स्कोर देंगे 0 स्कोर। और अगर बेबी की बॉडी पिंक है लेकिन उसकी एक्सट्रीमिटीज़ ब्लू है, लाइक उसके बाजू और उसकी टांगें नीली हैं, तो हम इसको स्कोर देंगे 1 स्कोर। उसके बाद अगर तो उसकी पूरी बॉडी गुलाबी है तो हम उसको स्कोर देंगे 2 स्कोर। अब हम बात करते हैं पल्स की, हार्ट रेट की। अगर तो एब्सेंट है, हमें फील नहीं हो रही है, तो हम इसको स्कोर दे देते हैं 0 स्कोर। अगर 100 बीट्स पर मिनट से लेस है तो 1 स्कोर, अगर 100 बीट्स पर मिनट से ग्रेटर है तो 2 स्कोर। अब हम बात करते हैं ग्राइमिस की। ग्राइमिस में अगर तो नहीं रिस्पॉन्स आ रहा उसका, जब हमने रिफ्लेक्सेस चेक करने हैं, नो रिस्पॉन्स 0।
एब्सेंट है तो अगर 1 स्कोर हमने तब देना है कि लाइक मैं अगर बेबी के बॉटम ऑफ फुट को इरिटेट करूँ फिंगर्स के साथ, उसके फेशियल एक्सप्रेशन चेंज हो जाए, उसके फेशियल मूवमेंट्स को देखना है, आईज ब्लिंक कर रही हैं अगर, तो हम उसको स्कोर देते हैं 1 स्कोर। और अगर उसके रिस्पॉन्स में वो क्राई करने लग गया, कफ या स्नीजिंग करने लग गया, तो हम उसको स्कोर देते हैं 2 स्कोर। अब हम बात करते हैं एक्टिविटी की, मसल टोन की। हमने बेबी की मसल टोन को चेक करना है। अब मैंने अगर उसके मसल में कोई भी हल्का सा उसको पिंच किया है तो वो इसके रिस्पॉन्स में अगर बेबी कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा, फ्लैसिड फ्लैप है, कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, तो 0 स्कोर। और अगर मेरी इस एक्टिविटी के रिस्पॉन्स में वो अपनी जो लिम्स है उसको थोड़ा सा फ्लेक्स कर रहा है, फ्लेक्शन में लेके जा रहा है, मोड़ रहा है, तो उसको देंगे स्कोर 1। और अगर इस एक्टिविटी के रिस्पॉन्स में एक्टिव मूवमेंट्स कर रहा है तो हम उसको देंगे स्कोर 2। अब हम बात करते हैं रिस्पायरेशन की, ब्रीदिंग की। अगर तो सांस नहीं महसूस हो रहा, एब्सेंट है, 0 स्कोर। अगर स्लो और इरेगुलर है, धीमे सांस आ रहा है, तो 1 स्कोर। और अगर अच्छा आ रहा है, गुड है, स्ट्रॉन्ग क्राई भी है, तो हम उसको स्कोर देंगे 2 स्कोर। इस वीडियो में मैं आपको बताती हूँ कि हमने कैसे असेस करना है और हमने उसको स्कोरिंग देते जाना है, और एट the end हम उस स्कोर को काउंट भी करते हैं। सबसे पहले बेबी के मसल टोन को असेस कर रहे हैं कि वो देखे हल्का सा उसे पिंच करके देखे कि वो रिस्पॉन्स दे रहा है कि नहीं रिस्पॉन्स दे रहा, उसमें फ्लेक्शन तो नहीं अपने लिम्स के कर रहा है या एक्टिव मूवमेंट कर रहा है, उस हिसाब से हम उसको स्कोर देंगे, जो भी स्कोर हमें मिलेगा उस बेबी का जिसको आप असेस कर रहे हैं। अब हम उसकी हार्ट रेट को चेक करेंगे। बिटवीन निप्पल लाइन हमने बेबी स्टेथोस्कोप रखना है, उसकी हार्ट बीट को चेक करना है, हार्ट रेट को, then उस हिसाब से स्कोर देना है 0, 1 या 2। Then हमने उसके ग्राइमेस, उसके रिफ्लेक्सेस को चेक करना है। ये देखिए बॉटम ऑफ फुट पे फिंगर से उसको इरिटेट करके देखिए कि उसके क्या रिस्पॉन्स आ रहा है, कोई रिस्पॉन्स आ रहा है या उसकी फेशियल मूवमेंट्स चेंज हो रही है, ब्लिंक कर रहा है या क्राई कर रहा है, क्या हो रहा है, उस हिसाब से हम इसको स्कोर देंगे जो उस वक्त हमारा बेबी हमें रिस्पॉन्स कर रहा होगा। Then हम उसकी अपेयरेंस को चेक करने लगे हैं। वही चीज़ हमने उसकी बॉडी को देखना है कि ब्लू है, पेल है या पिंक है, या उसकी एक्सट्रीमिटीज़ पिंक ब्लू है और बाकी बॉडी पिंक है, उस हिसाब से हमने उसको स्कोर देना है।
At the end अब हमने उसकी रिस्पायरेशन को चेक करना है, उसकी रिस्पायरेशन को असेस करना है एब्डोमिनल मसल से बिलो रिब केज। हम ब्रीदिंग रेट चेक करेंगे, उसका राइज और फॉल चेक करते हैं। अगर तो एब्सेंट है 0 दे देंगे, बिलो 20 या 1 दे देते हैं, और अगर प्रॉपर आ रहा है, गुड आ रहा है, तो हम उसको दे देते हैं 2 स्कोर। ये आपको पहले भी स्कोरिंग बता दी है। अब इस तरह आपने ये सारे स्कोर लेने हैं, जो भी बेबी रिस्पॉन्स हमें कर रहा है उस हिसाब से आपने स्कोरिंग को काउंट कर लेना। अब टोटल स्कोर 10 स्कोर होता है। अब हमने इस बेबी का अगर लिया, सपोज मैं कह लूँ कि मैंने उसकी अपीयरेंस को चेक किया था, उसको 2 स्कोर मिला। जब मैंने ग्राइमिस देखा 1 स्कोर मिला, muscle tone देखी 0 स्कोर मिला, रिस्पायरेशन देखी 2 स्कोर मिला। इसी तरह जो भी स्कोर आया उसको मैंने काउंट कर लिया। अगर तो स्कोर 7 to 10 के दरमियान है तो मीन्स कि वो एक्सीलेंट कंडीशन में है, कोई डिप्रेशन नहीं है। और अगर 4 to 6 है तो माइल्ड डिप्रेशन है। अगर 0 to 3 है तो सिवियर डिप्रेशन है, उसके लिए इमरजेंसी ट्रीटमेंट रिक्वायर होता है जो हम उस वक्त बेबी को देते हैं। Thank you so much. अगर मेरा आपको ये लेक्चर पसंद आया तो इसको लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि ये आपको लेक्चर समझ आया कि नहीं आया। उसके अलावा अगर आप किसी भी टॉपिक में समझना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं, तो आप मुझे नीचे कमेंट में वो टॉपिक का नेम ज़रूर सेंड करें। Thank you so much.